नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Adda247 IAS में। देखिए दोस्तों, जब बीबीसी ने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी PM मोदी पर और उसे पब्लिश किया था 17 जनवरी को, इवन इसका पहला एपिसोड पब्लिश हुआ था, तब काफ़ी ज़्यादा हमें न्यूज़ आर्टिकल्स देखने को मिले थे इंडिया की तरफ से, और उसी समय एक वीडियो भी हमने आपके लिए बनाया था। लेकिन देखिए, उसी समय सबको ये पता था कि ये जो, ये एक जो पॉइंट ऑफ व्यू है बीबीसी का इस डॉक्यूमेंट्री को लेकर, इस पे काफ़ी ज़्यादा जो बवाल है वो होने वाला है। इवन नॉट इंडिया में, यूके में भी ऐसा होगा और हुआ भी। अब देखिए, यहाँ पर जो नई सोर्सेज न्यूज़ हमारे सामने आई है वो ये आई है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, इसने जितने भी यूट्यूब वीडियोस थे, ट्वीट्स थे जो शेयर किए गए थे इस बीबीसी डॉक्यूमेंट्री पर जो बनी थी PM मोदी पर, इन सबको ब्लॉक कर दिया है। इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग जो मिनिस्ट्री है उनके द्वारा ये एक्शन जो है वो लिया गया है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि बीबीसी जिस देश में है, लोकेटेड है, वो देश है यूके, और वहाँ पर भी इस डॉक्यूमेंट्री को लेकर विवाद हुआ है। इवन वहाँ की संसद में भी विवाद हुआ है। और देखिए, कई तरह के क्वेश्चंस हमारे सामने हैं कि ये कहाँ तक मुद्दा जा सकता है और ये एक्शन क्यों लिया गया है, क्योंकि भारत सरकार का भी कुछ ना कुछ पॉइंट ऑफ व्यू तो होगा ही, तब जाके ऐसा एक्शन जो है वो लिया गया है। तो बेसिकली हम सभी जो प्रेजेंट टाइम पे सिनेरियो चल रहा है इस डॉक्यूमेंट्री को लेकर, चाहे सोशल मीडिया हो या कोई न्यूज़ आउटलेट हो, सबको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। काफ़ी कुछ नई चीज़ें आप जान पाएंगे। इसे प्रस्तुत करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। तो दोस्तों, केंद्र सरकार ने PM मोदी पर जो बीबीसी डॉक्यूमेंट्री है जिसका नाम था द मोदीज क्वेश्चन, इसको शेयर करने वाले जितने भी ट्वीट्स हैं इनको ब्लॉक करने का आदेश दिया है। और देखा जाए तो जितने भी वीडियोस यूट्यूब पर शेयर किए गए थे या कोई एपिसोड शेयर किया गया था, कोई कटआउट शेयर किया गया था, सबको ब्लॉक करने के आदेश जो है वो दिए हैं। क्योंकि डॉक्यूमेंट्री की जांच में पाया गया था कि ये जो डॉक्यूमेंट्री बनाई गई है दरअसल ये पर्टिकुलर पर्सन की छवि खराब करने की कोशिश है। इवन यदि हम बात करें तो उसी समय हमारे पास में न्यूज़ ये आई थी कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने डायरेक्टली अपना स्टेटमेंट दिया था कि ये जो डॉक्यूमेंट्री बनाई गई है PM मोदी पर, ये एक प्रोपेगेंडा है जो कॉलोनियल माइंडसेट को रिफ्लेक्ट करता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, मतलब कुल मिला के उसी दिन विरोध किया था भारत ने। अब देखिए, जांच में ये पता चला है कि बेसिकली कुछ प्रोपेगेंडा टाइप की ये जो डॉक्यूमेंट्री है वो दिखती है, इसलिए शायद ऐसा एक्शन जो है वो भारत सरकार ने रिसेंटली उठाया है। अब देखिए, इस डॉक्यूमेंट्री को लेकर बहुत से जो ट्वीट्स हैं, बहुत से वीडियोस हैं, वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल भी हुए थे। अब जहां तक हम बात करें तो जो आईटी रूल्स 2021 में बनाए गए हैं, उनमें जो इमरजेंसी पावर्स हैं उनके अंडर ये जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को दिए गए हैं, जैसे ट्विटर या फिर यूट्यूब। तो कुल मिला के अब ये पर्टिकुलर एक्शन जो है भारत सरकार ने लिया है।
देखिए, इसमें एक चीज़ हमारे सामने ये भी आई है कि जो बीबीसी है इसने जो दूसरा एपिसोड है वो भारत को उपलब्ध नहीं करवाया है। मतलब भारत के अलावा ये जो डॉक्यूमेंट्री है ये और देशों में आप शायद देख सकते हैं, लेकिन किसी पर्टिकुलर पर्सन ने या किसी अदर ग्रुप्स के द्वारा ये जो यूट्यूब है इसके ऊपर कुछ वीडियोस जो है वो शेयर किए गए थे, लेकिन उसके बाद में एंटी इंडिया जो एजेंडा है इसको बढ़ावा देने के जो कुछ पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं वो इस डॉक्यूमेंट्री में देखने को मिलते हैं। तब सरकार ने जाकर अब ये एक्शन जो है वो लिया है। देखिए दोस्तों, ये जो डॉक्यूमेंट्री है ये काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल अब बन चुकी है दो देशों के अंदर, इंडिया और यूके भी। आप यहाँ पर देख सकते हैं यूके की जो पार्लियामेंट है उसमें भी इस चीज़ को डिस्कस किया गया है, और डिस्कस किस तरीके से किया गया है इसको देखिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग आप पॉइंट मान सकते हैं, क्योंकि देखा जाए तो जो ऋषि सुनाक हैं, जो यूके के PM हैं, इन्होंने सपोर्ट किया है इनडायरेक्टली PM मोदी को, या आप ये मान सकते हैं कि ये अगेंस्ट है किसी ना किसी तरीके से इस बीबीसी डॉक्यूमेंट्री के। हुआ ये कि जो पाकिस्तान ओरिजिन की जो सांसद हैं इमरान हुसैन, इन्होंने ये कहा ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर कि गुजरात दंगों के लिए सीधे तौर पर जो PM मोदी है वो जिम्मेदार थे, क्योंकि अब तक भी जो दंगों में पीड़ित व्यक्ति थे, पीड़ित जो लोग थे, इनको न्याय नहीं मिला है, जस्टिस जो है वो डिलीवर नहीं हुआ है। बाद में यहाँ पर जो ऋषि सुनाक है इन्होंने सीधे जो स्टेटमेंट अपना है वो ये दिया था कि बीबीसी की जो डॉक्यूमेंट्री है जिसमें जिस तरीके से PM मोदी को दिखाया गया है, मैं उस चीज़ से बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं डोंट एंग्री का जो रिमार्क है वो इन्होंने पार्लियामेंट के अंदर दिया था, यूके की जो पार्लियामेंट है उसके अंदर। इन्होंने ये कहा था कि हम जो हैं, मतलब यूके जो है दुनिया के किसी भी हिस्से में जो वॉयलेंस है इसको बर्दाश्त नहीं करेगा, लेकिन मैं जो हूँ डॉक्यूमेंट्री में पेश की गई जो PM मोदी की तस्वीर है, जो इमेज है, उससे बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ। तो आप समझ पा रहे हैं काफ़ी ज़्यादा जो कंट्रोवर्शियल एक टॉपिक है वो यूके में भी जो बीबीसी की ये डॉक्यूमेंट्री है वो बन चुकी है। इवन यदि हम बात करें तो यूके के एक सांसद हैं जो भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुए हैं इस कंट्रोवर्सी की वजह से, इनका नाम है रामी रेंजर। ये जो है एमपी है यूके के, इन्होंने डायरेक्टली बीबीसी को स्लैम किया है और इन्होंने कहा है कि ये जो सीरीज़ है ये टारगेट करती है PM मोदी को। इन्होंने डायरेक्टली इस तरीके के स्टेटमेंट दिए हैं। इन्होंने ट्वीट भी किया था, 18 जनवरी को इन्होंने ये ट्वीट किया था कि आप इस ट्वीट का मतलब ये मान सकते हैं कि मतलब भारत जो है 100 करोड़ से ज़्यादा लोग भारत में निवास करते हैं और उनकी भावनाओं को जो है ये डॉक्यूमेंट्री ठेस पहुंचाती है, क्योंकि डेमोक्रेटिक तरीके से चुने गए PM या फिर इंडियन पुलिस या फिर इंडियन जुडिशरी की भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए बीबीसी ने ये डॉक्यूमेंट्री बनाई है। अब देखिए, इस तरह की लाइनें जो है वो खुद यूके के एमपी जो हैं वो लिख रहे हैं, जबकि यूके में ही हेडक्वार्टर है बीबीसी का। तो आप समझ पा रहे हैं विवाद दोनों देशों में काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और ग्लोबली इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा कवर भी किया जा रहा है। कुछ लोग सपोर्ट में हैं, कुछ लोग इसके विपक्ष में भी हैं। देखिए जो कुछ भी है, लेकिन जहां तक न्यूज़ हमारे पास में आ पा रही है, जहां तक इसको डिस्कस किया जा रहा है, ये सब चीज़ें हमारे सामने मौजूद है प्रेजेंट टाइम पे। मतलब गुजरात दंगों की हम निंदा करते हैं, लेकिन जिस तरीके से एक इमेज बिल्डअप की गई है पर्टिकुलर पर्सन को लेकर, वो भी किसी देश के PM को लेकर एक डॉक्यूमेंट्री के रूप में, वो शायद गलत है। इस तरीके के स्टेटमेंट जो है इन्होंने लिए हैं लॉर्ड रॉमी रेंजर, ये एमपी हैं यूके में। और वैसे भी देखिए, अगर हम जो गुजरात दंगों की बात करें तो 9 से ज़्यादा केस इसके ऊपर फिलअप हुए थे और 2002 के दंगों को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने एसआईटी का गठन किया था। कमेटी को दंगों में नरेंद्र मोदी का हाथ नहीं मिला। एसआईटी ने कहा था कि PM मोदी के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला है। जून 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने एसआईटी द्वारा मोदी को क्लीन मोदी को जो क्लीन चिट दी गई थी उसको सही माना था। देखिए, ये काफ़ी एक डाइवर्सिफाइड टॉपिक है जो गुजरात रॉयट है वो, उसमें अगर हम बात करें तो कई तरह की जांच जो कमीशन है वो बैठे हैं, हर ने जो रिकमेंडेशन दी है उसको चैलेंज भी किया गया था सुप्रीम कोर्ट के अंदर, लेकिन अंत पंत जो एसआईटी की जो हम रिकमेंडेशन माने, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने भी मानी है, तो PM मोदी को क्लीन चिट जो है वो मिल चुकी है। तो दोस्तों ये प्रेजेंट टाइम पे सिचुएशंस हैं इस बीबीसीडॉक्यूमेंट्री को लेकर। I hope आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम आगे मिलते रहेंगे। एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। बढ़ने से पहले दोस्तों एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं, यदि आपने Adda247 एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड करें, क्योंकि देखिए दोस्तों उस पर काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्स अवेलेबल हैं। 28 मई को यूपीएससी का प्रीलिम्स है 2023 अटैम्प्ट के लिए, तो बहुत से स्टूडेंट्स बेचैन हैं इस बात को लेकर कि प्रीलिम्स की फोकस जो तैयारी है वो हम कैसे कर सकते हैं। तो देखिए अभी जो टाइम है वो सिर्फ प्रीलिम्स की तैयारी करने का है। इसको ध्यान में रखते हुए Adda247 आपके लिए लेके आया है एक शानदार TARGET 28th May complete UPSC prelims के लिए बैच, जिसमें पेपर फर्स्ट जीएस और पेपर टू सी सेट दोनों की तैयारी आपको करवाई जाएगी। 400 घंटे की लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस हैं, बाइलिंगुअल ये कोर्स है और सबसे शानदार बात तो ये है कि प्रीलिम्स को फोकस करते हुए बैच बनाया गया है। इसकी प्राइस आप यहाँ पर देख सकते हैं पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, लेकिन आपको बहुत ही कम प्राइस के अंदर ये प्रीलिम्स का पूरा कोर्स मिल जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पर वाई फाइव सेवन टू जो कूपन कोड है वो लगाना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं सिर्फ तीन हज़ार छः सौ उन्यासी रुपये के अंदर, three thousand six hundred seventy nine rupees में इतनी कम प्राइस में आपको प्रीलिम्स फोकस बैच जो है वो मिल जाएगा। और साथ ही दोस्तों आप किसी भी कोर्स को एनरोल करें Adda247 एप्लीकेशन पे, SSC, banking, railway, UPSC, state PCS सभी के लिए वाई फाइव सेवन टू जो डिस्काउंट कोड है वो लगाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिसमें आपको 78% का डायरेक्ट डिस्काउंट मिलेगा।